हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बात जानना चाहूंगा कि आप कैसे हैं, आपके घर में सब कैसे हैं। ये मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि काफी सेंसिटिव टाइम चल रहा है हमारे आसपास, सो प्लीज मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। खैर वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सबने देखा कि अब 18 साल से ऊपर के जो लोग हैं उन्हें भी वैक्सीनेट किया जाएगा, उन्हें भी वैक्सीन लगाई जाएगी। सो जानते हैं पहले क्या क्राइटेरिया था गवर्नमेंट का, पहले क्या स्ट्रेटेजीज थी और अब क्या क्राइटेरिया है। सो वीडियो पूरा देखिएगा। सो, हाल ही में आप देख सकते हैं इसके रिगार्डिंग एक आर्टिकल भी पब्लिश हुआ है। सो, जैसा कि आप सब देख रहे होंगे, COVID nineteen vaccine for all adults in India from May first says centre. So centre government ने डायरेक्शंस दिए पूरी नेशन को कि वैक्सीनेट किया जाएगा उन लोगों को जो कि 18 साल से ऊपर की एज के हैं, जो कि एडल्ट्स हैं। सो, अब जानते हैं कि पहले क्या क्राइटेरिया था, पहले वैक्सीन किस हिसाब से लगती थी। सो, 16 जनवरी 2021 को सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नेशन वाइड प्रोग्राम स्टार्ट किया था, जिसके अकॉर्डिंग उन्होंने वैक्सीन उन लोगों को सबसे पहले लगाना शुरू किया था जो हेल्थ केयर वर्कर्स थे और जो फ्रंट लाइन वर्कर्स थे। सो, इसी चीज को आगे बढ़ाते हुए ऑन फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल को यही प्रोग्राम उन्होंने एक्सटेंड कर दिया उन लोगों के लिए जो कि 45 ईयर्स या उससे ऊपर की एज के लोग हैं, क्योंकि जैसा कि हम सब जानते हैं कि मार्च के आसपास 45 ईयर्स के जो एज के लोग हैं उनकी सबसे ज्यादा डेथ हुई थी। आपको सुन के हैरानी होगी, उन लोगों की डेथ की परसेंटेज 80% थी, 80% मोर्टेलिटी रेट था उन लोगों का जो 45 ईयर्स से ऊपर के थे। So finally on 19 April prime minister Narendra Modi direct करते हैं पूरी नेशन को कि अब उन लोगों को भी वैक्सीन लगना स्टार्ट हो जाएगी जो 18 ईयर्स से ऊपर की एज के हैं, जो कि एडल्ट्स हैं। सो, जैसा कि हम सब जानते हैं कि सेकंड वेव हिट कर चुकी है कोरोना की इंडिया को, और ये वेव उन लोगों को ज्यादा इफेक्ट करती है जो 45 इयर्स की एज से नीचे के लोग हैं, जो यंग लोग हैं। 65% उन लोगों को ज्यादा इफेक्ट करती है ये कोरोना वेव जो कि यंग लोग हैं। सो, इसी चीज को लेके गवर्नमेंट का काफी क्रिटिसिज्म हुआ कि आप यंग लोगों के लिए वैक्सीनेट उन्हें क्यों नहीं कर रहे हैं। सो, हाल ही में गवर्नमेंट ने इस चीज को लेके, इन क्रिटिसिज्म्स को लेके अपने काफी आंसर दिए हैं, रिप्लाई दिए हैं। सो गवर्नमेंट ये कहती है कि वो इंश्योर कर रही है साइंटिफिक और एपिडेमिकोलॉजिकल अप्रोच। गवर्नमेंट ये भी स्पेसिफाई करती है कि वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स अप्लाई कर रही है, इंश्योर कर रही है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो दिए गए हैं। अब बहुत सारे लोग इसी चीज को लेके गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म कर रहे थे कि वो सभी वर्ग के लोगों को, सभी एज के लोगों को वैक्सीन क्यों नहीं लगा रही है, वैक्सीनेट क्यों नहीं कर रही है। लेकिन गवर्नमेंट ने इस चीज का भी आंसर दिया है कि वो एक डायनामिक मॉडल को अडॉप्ट कर रही है, जिसके अकॉर्डिंग जो ग्रुप सबसे ज्यादा वल्नरेबल हैं, जो ग्रुप सबसे ज्यादा इफेक्ट हो रहे हैं, सबसे ज्यादा प्रोन टू कोरोना वायरस हैं, उन्हें वो पहले वैक्सीनेट करेगी, जैसे health care workers, front line workers, और फिर बाद में वो अपना ये प्रोग्राम और वर्ग के लोगों को और ग्रुप्स पे एक्सटेंड करेगी। इसी दौरान गवर्नमेंट ये भी स्पेसिफाई करती है कि वो डिफरेंट एक्सपर्ट से ओपिनियन ले रही है उनका in the pursuance of corona virus. So government जो सबसे ऊपर जो चीज रखती है इन आंसर को देते टाइम, वो यही कहती है कि जो वल्नरेबिलिटी प्रायोरिटी ग्रुप्स हैं, जो ऐसे ग्रुप्स हैं जो सबसे ज्यादा इफेक्ट हुए हैं कोरोना वायरस से, उनको वो पहले वैक्सीनेट करेगी, फिर वो बाद में सभी लोगों को वैक्सीनेशन प्रोवाइड करेगी। सो, अब जान लेते हैं डिफरेंट फेजेस के बारे में कि किन फेजेस पे वैक्सीनेशन प्रोवाइड की गई थी सभी लोगों को। सो, सबसे पहले सबसे पहला फेज सबसे पहला फेज स्टार्ट होता है 16 जनवरी को। जैसे कि मैंने आप सबको बताया कि 16 जनवरी को गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था नेशन वाइड प्रोग्राम वैक्सीनेशन लगाने का, और ये सबसे पहले उन्होंने स्टार्ट किया था उन वल्नरेबिलिटी ग्रुप्स को जिनको सबसे ज्यादा जो इफेक्ट हुए हैं कोरोना वायरस से, जो कि थे फ्रंटलाइन और health care workers. So phase two शुरू होता है फर्स्ट मार्च को, जिसमें गवर्नमेंट ने यही नेशन वाइड प्रोग्राम वैक्सीनेशन लगाने का प्रोग्राम एक्सटेंड कर दिया था उन लोगों को जो 45 ईयर की एज से ऊपर के लोग हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया पिछली स्लाइड्स में कि इस टाइम 80% मॉर्टेलिटी रेट था उन लोगों का जो 45 ईयर की एज के ऊपर के लोग हैं, वो सबसे ज्यादा उनकी डेथ हुई थी इस टाइम पे। तो गवर्नमेंट ने ये नेशन वाइड प्रोग्राम एक्सटेंड किया 45 ईयर से ऊपर की एज के लोगों के लिए। सो अब फाइनली थर्ड फेज शुरू हो चुका है, जिसके अकॉर्डिंग फर्स्ट में से शुरू होंगी वैक्सीनेशन प्रोसेस और ये वैक्सीनेशन प्रोवाइड की जाएंगी, लगाई जाएंगी उन लोगों को जो कि 18 साल से ऊपर के लोग हैं। सो ये जो फेज थ्री गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था, जिसके हिसाब से 18 साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीनेट किया जाएगा। सो इसी फेज थ्री को लेके गवर्नमेंट ने कुछ स्पेशल गाइडलाइंस इशू की हैं। सो एक के बाद एक इसे समझते हैं। सो जो भी वैक्सीन मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो भी वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां हैं, वो उनका जैसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे आपके सामने सबसे ऊपर है serum institute of india, ये एक वैक्सीन बनाती है। सो ये जितनी भी अगर ये हंड्रेड परसेंट वैक्सीन का प्रोडक्शन करेगी तो फिफ्टी परसेंट तो ऑब्वियस सी बात है सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगा ही जाएगा इन गाइडलाइंस के हिसाब से। लेकिन जो बाकी की बची 50% वैक्सीन हैं, या तो उन्हें स्टेट गवर्नमेंट खरीद सकती है serum institute of india से कॉन्टैक्ट करके, या उसी 50% के अंदर से अगर स्टेट गवर्नमेंट ने खरीद ली तो बाकी की 25% या serum institute of india किसी प्राइवेट सेक्टर को बेच सकती है, या वही वो ओपन मार्केट में अवेलेबल करा सकती है। सो ये काफी इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने इशू की है। तो अब जानते हैं इस वैक्सीनेशन प्रोसेस को लेके गवर्नमेंट की फाइनल स्ट्रेटेजी क्या है। सो, पहली स्ट्रेटेजी गवर्नमेंट की यही है कि वो हाईएस्ट प्रायोरिटी देगी उन एरियाज में जो कि एडवर्सली इफेक्ट किए गए हैं by COVID nineteen, by corona virus. ऐसे एरियाज जिनमें सबसे ज्यादा कोविड नाइनटीन के केसेस हैं और जो सबसे ज्यादा बुरी तरीके से इफेक्ट हुए हैं, गवर्नमेंट उन्हें प्रायोरिटाइज करेगी कि उनमें वैक्सीनेशन की प्रोसेस पहले दी जाए, पहले प्रोवाइड किया जाए उन्हें। वेस्टेज ऑफ वैक्सीन को अवॉइड करेगी गवर्नमेंट, इनकी दूसरी स्ट्रेटेजी है ये। तीसरी स्ट्रेटेजी जो काफी इंपॉर्टेंट है मेरे ओपिनियन में, वो ये देती है गवर्नमेंट की जिन लोगों को पहला डोज लग चुका है कोरोना कोविड नाइनटीन वैक्सीन का, अब उन्हें सेकंड डोज देना हाईएस्ट प्रायोरिटी बन जाएगी गवर्नमेंट की। फोर्थ स्ट्रेटेजी में जैसे कि मैंने पिछली स्लाइड में आपको बताया कि वैक्सीन प्रोडक्शन जितनी भी होगी, वैक्सीन प्रोडक्शन हंड्रेड परसेंट होगी तो उनका डिवीजन किया जाएगा, पचास परसेंट दी जाएंगी सेंटर को और पचास दी जाएंगी स्टेट गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर और ओपन मार्केट में प्रोवाइड करवाने के लिए। और आखिरी जो स्ट्रेटेजी गवर्नमेंट ने यहाँ पे स्पेसिफाई की है कि जो भी वैक्सीन के मैन्युफैक्चरर्स हैं वो डिक्लेयर करेंगे, वो स्पेसिफाई करेंगे, वो बताएंगे गवर्नमेंट को कि कितनी अमाउंट ऑफ सप्लाई डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी स्टेट के अंदर, प्राइवेट सेक्टर्स के अंदर और ओपन मार्केट में कितनी अमाउंट ऑफ, कितनी सप्लाई में वैक्सीन प्रोवाइड किए जाएंगी। सो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, काफी नॉलेज बढ़ी होगी आपकी इस वीडियो से। सो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा यार, सब्सक्राइब कीजिएगा, बहुत मेहनत जाती है रिसर्च करने में। Have a great day.